डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लेक्चर के अलावा कुछ डिफरेंट करेंगे। आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि गूगल डॉक फॉर्म द्वारा एमसीक्यूज़ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कैसे की जाए। जैसा हम जानते हैं कि इस बार डायरेक्टरेट ने एग्ज़ाम का पैटर्न चेंज कर दिया है। इसमें हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन होगा उसके अंदर तीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएँगे। तो हम आज उसी की प्रैक्टिस करेंगे, वो भी गूगल डॉक फॉर्म द्वारा, ठीक है। तो हम देखते हैं, सबसे पहले गूगल डॉक फॉर्म के लिए हमारे पास लिंक होता है, हम उस लिंक पर क्लिक करते हैं, राइट। तो इस तरीके से हमारे पास practice test ओपन होगा और ये जो practice test है ये अप्लाइड केमिस्ट्री के Unit 1 और 2 का है, जिसमें हम एटॉमिक स्ट्रक्चर और पीरियोडिक टेबल के क्वेश्चंस एमसीक्यूज करेंगे, राइट। तो इस तरह का लिंक पे क्लिक करने पर इस तरह का फॉर्म ओपन होगा और इस फॉर्म में हम देखते हैं कि जो एसेंशियल है, जो रिक्वायर्ड है, वो रेड स्ट्राइक, रेड स्टार से शो करी गई हैं। तो ये एसेंशियल हैं और ये फॉर्मेलिटीज़ हमें कंप्लीट करनी पड़ेंगी। तो सबसे पहले इसमें नाम है, अपना नाम लिखना है, मैं अपना ही नाम लिख देती हूँ। कॉलेज हम GPC NEEMRANA लिख देते हैं, right. Year first year select करते हैं, ब्रांच ऑटोमोबाइल हमने सिलेक्ट करी। ये सब एंट्रीज कंप्लीट करने के बाद हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। नेक्स्ट पेज पर हमारे पास हमारा टेस्ट ओपन हो जाएगा और ये टेन क्वेश्चंस दिए हुए हैं और इसमें ईच क्वेश्चन वन पॉइंट का है और सभी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने ज़रूरी हैं क्योंकि सभी रेड स्टार करे हुए हैं, तो हम सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, which element in periodic table has highest ionization potential? मतलब आवर्त सारणी में कौन सा तत्व सबसे अधिक आयनन विभव रखता है। तो हमने इस चैप्टर में हम ये पढ़ चुके हैं, साथ ही मेरे वीडियो लेक्चर में भी हम इस चीज़ को पढ़ चुके हैं। आवर्त सारणी में हाईएस्ट जो आयनाइजेशन पोटेंशियल है वो इनर्ट गैसों की होती है और इनर्ट गैसों में सबसे ऊपर जो एलिमेंट आता है वो हीलियम। तो हीलियम की जो आयनन विभव है हीलियम का सबसे अधिक होता है, राइट। तो हम हीलियम पर टिक कर देते हैं। तो ये क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट कर लिया।
सेकंड क्वेश्चन है, give the value of quantum number in four F orbital. ये हमारे क्वांटम नंबर से है ये क्वेश्चन, हमें ऑर्बिटल दिया हुआ है फोर एफ है, तो इसमें हमें प्रिंसिपल क्वांटम नंबर पता करना है। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जो सबसे पहले लिखा हुआ है फोर एफ में जो एफ है वो फोर एफ में जो एफ है वो तो दिगंशी क्वांटम नंबर है और जो फोर है वो मुख्य क्वांटम संख्या है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है। तो इसमें प्रिंसिपल क्वांटम नंबर मुख्य क्वांटम संख्या हो गई चार, राइट। तो ये सेकंड क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास है, give the value of azimuthal quantum number in three D orbital. कि थ्री डी ऑर्बिटल का एजीमुथल क्वांटम नंबर मतलब दिगंशी क्वांटम संख्या क्या है। तो जो डी है ये दिगंशी क्वांटम संख्या एजीमुथल क्वांटम नंबर को शो करता है और डी के लिए एल की वैल्यू होती है टू। हमने पढ़ा था एस के लिए एल की वैल्यू जीरो, पी के लिए वन, डी के लिए टू और एफ के लिए थ्री। तो यहाँ हमारे पास ऑर्बिटल है डी, तो डी के लिए एजीमुथल क्वांटम नंबर या दिगंशी क्वांटम संख्या हुई तीन। तो ये हमने इसको मार्क कर दिया, दिगंशी क्वांटम संख्या हुई टू, पर हम इस पर थ्री कर चुके हैं और ये दोबारा करेक्शन नहीं होगा। अगर हमने एक बार इसको गलत अटेम्प्ट कर लिया तो ये गलत ही रहेगा, राइट। डी के लिए एजीमुथल क्वांटम नंबर टू है पर हमने यहाँ थ्री कर दिया। जब हम रेस्पॉन्स स्कोर देखेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि हमारा ये क्वेश्चन गलत है, ये हमने जानबूझकर गलत किया है स्कोर देखने के लिए। वैसे डी के लिए दिगंशी क्वांटम संख्या टू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which is the most metallic element in periodic table. कि आवर्त सारणी में सबसे अधिक धात्विक तत्व कौन सा है। तो हम जानते हैं कि आवर्त सारणी में सबसे अधिक धात्वीय धात्विक तत्व क्षारीय धातुओं के होते हैं जो फर्स्ट ग्रुप में आते हैं, और फर्स्ट ग्रुप में जो फ्रेंसियम है वो सबसे नीचे आता है। हम जानते हैं कि आवर्त सारणी में जब हम ऊपर से नीचे जाते हैं तो धात्विक गुण बढ़ते हैं, राइट, और बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुण कम होते हैं। तो सबसे अधिक धात्विक गुण फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट्स के होते हैं और उसमें भी हम ऊपर से नीचे जाएंगे तो धात्विक गुण बढ़ते हैं, तो सबसे नीचे फ्रेंसियम आता है। तो आवर्त सारणी में सबसे अधिक धात्विक गुण फ्रेंसियम के होते हैं। पर फ्रेंसियम एक मैन मेड एलिमेंट है, ये आर्टिफिशियल एलिमेंट है, ये नेचुरली नहीं पाया जाता। पर यहाँ हमसे आर्टिफिशियल या नेचुरल पूछा नहीं है, यहाँ सिर्फ ये पूछा गया है कि सबसे अधिक धात्विक तत्व कौन सा है। तो इसका आंसर हो गया फ्रेंसियम।
राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है size of cation of an element is, कि एक, एक एलिमेंट का जो कैटायन है उसका साइज मतलब कैसे चेंज होता है। एलिमेंट है, न्यूट्रल एटम है, जब वो कैटायन, कैटायन मतलब धनायन, धनायन में कन्वर्ट होता है तो उसके आकार पर क्या फ़र्क पड़ता है। तो जब वो धनायन में कन्वर्ट होता है तो इसका मतलब वो एक इलेक्ट्रॉन अपने में से निकाल देता है। कोई भी एटम इलेक्ट्रॉन का जब त्याग करता है, इलेक्ट्रॉन निकाल देता है तो वो धनायन में कन्वर्ट होता है। जब वो धनायन में कन्वर्ट होता है तो इफेक्टिव न्यूक्लियर फोर्स बढ़ जाता है, प्रभावी नाभिकीय आवेश बढ़ जाता है, जिससे आकार छोटा हो जाता है। तो आकार क्या होगा एलिमेंट का? एलिमेंट के धनायन का आकार लेस देन दी एटम, मतलब परमाणु के आकार से छोटा हो जाएगा, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, nucleus of atom is made up of, मतलब जो नाभिक है एटम का वो किससे बना है। हमें पता है कि एक एटम में तीन फंडामेंटल पार्टिकल्स होते हैं, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन। और हम जानते हैं कि न्यूट्रॉन और प्रोटॉन ये दोनों पार्टिकल नाभिक के अंदर हैं, होते हैं और इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ वर्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। तो इसका मतलब न्यूक्लियस नाभिक किसका बना? नाभिक बना प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का। तो हम इसको मार्क कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, how many neutrons are present in hydrogen atom, कि हाइड्रोजन परमाणु में कितने न्यूट्रॉन प्रेजेंट हैं। न्यूट्रॉन नाभिक के अंदर हैं और आवर्त सारणी में एक हाइड्रोजन ही एटम ही ऐसा परमाणु है, हाइड्रोजन ही एक ऐसा परमाणु है जिसमें न्यूट्रॉन नहीं होता, जीरो न्यूट्रॉन होते हैं इसके अंदर, राइट। तो हम इसको मार्क कर देते हैं जीरो पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, which orbital has lowest energy, कि इनमें से जो कौन सा ऑर्बिटल है उसकी एनर्जी न्यूनतम है, राइट। ये हमसे क्लिक हो गया है और ये दोबारा करेक्ट नहीं हो सकता, पर हम इसका आंसर डिस्कस करते हैं। Which orbital has lowest energy, तो हम जानते हैं कि हम एनर्जी कैलकुलेशन के लिए हमारे पास नियम है एन प्लस एल नियम, राइट। एन प्लस एल नियम में हम मुख्य क्वांटम संख्या और दिगंशी क्वांटम संख्या इन दोनों का एडिशन करते हैं और जिसके लिए एन प्लस एल का मान सबसे कम होगा उसके लिए उसकी एनर्जी सबसे कम होगी। थ्री एस के लिए थ्री प्लस जीरो तो तीन हो गया एन प्लस एल का मान। टू पी के लिए टू प्लस वन, पी के लिए एल का मान वन होता है तो ये भी थ्री हो गया।
टू एस के लिए टू प्लस ज़ीरो तो टू हुआ और थ्री पी के लिए थ्री प्लस वन फोर हुआ। तो सबसे कम एन प्लस एल का मान टू एस ऑर्बिटल के लिए है, तो इसकी ऊर्जा सबसे कम होगी, राइट। तो हमने इसको अब यहाँ पे करेक्ट कर दिया, ये टू एस की एनर्जी सबसे कम है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, in which orbital electron gets filled first, कि किस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन सबसे पहले जाएँगे, इनमें से किस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन सबसे पहले जाएँगे। तो ऑर्बिटल, इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिटल में सबसे पहले जाएँगे जिसकी ऊर्जा कम है, और ऊर्जा कम, ऊर्जा निकालने के लिए हमारे पास एन प्लस एल का नियम है। तो हम इन सब ऑर्बिटल्स के लिए पहले एन प्लस एल की वैल्यू देखते हैं। थ्री डी के लिए एन की वैल्यू तीन और एल की वैल्यू टू, तो हो गया three plus two five. Four S के लिए एन की वैल्यू फोर, एल की वैल्यू जीरो, तो ये फोर। फोर पी के लिए एन की वैल्यू फोर और पी है ना एल की वैल्यू वन फाइव, और फोर एफ के लिए एन की वैल्यू फोर और एल की वैल्यू थ्री सेवन। तो हम देखते हैं इसमें से सबसे कम एन प्लस एल किसके लिए है, फोर एस के लिए, जो कि चार है, क्योंकि थ्री डी में पाँच आ रहा है, फोर पी में भी पाँच आ रहा है और फोर एफ में सात आ रहा है और फोर एस में चार है। तो एन प्लस एल का मान सबसे कम किसके लिए, फोर एस के लिए। तो सबसे कम ऊर्जा किसकी होगी, फोर एस की। तो इलेक्ट्रॉन सबसे पहले फोर एस में जाएगा, थ्री डी से भी पहले इलेक्ट्रॉन फोर एस में जाएगा, राइट। अब नेक्स्ट है atomic number of an element tells about, कि परमाणु क्रमांक, किसी तत्व का परमाणु क्रमांक हमें किसके बारे में बताता है, किसकी नॉलेज देता है। तो हम जानते हैं कि ना परमाणु क्रमांक प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है और उदासीन एटम में इलेक्ट्रॉन की संख्या के भी बराबर होता है। तो किसी उदासीन एटम में जितने इलेक्ट्रॉन होंगे या जितने प्रोटॉन होंगे उतना ही उसका परमाणु क्रमांक होगा। जैसे हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन है, एक प्रोटॉन है, तो इसका परमाणु क्रमांक एक है। ऐसे ऑक्सीजन में आठ प्रोटॉन है तो इसका परमाणु क्रमांक आठ है। तो परमाणु क्रमांक हमें किसके बारे में बताता है, धनावेश के बारे में, मतलब प्रोटॉन की संख्या के बारे में बताता है कि उस एटम के पास कितने प्रोटॉन हैं। तो atomic number of an element tells about the number of protons. तो हम इसे मार्क कर देते हैं। ये हमारे टेन क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब हम इसको सबमिट करते हैं, राइट। इसको हमने सबमिट कर दिया तो ये इस तरह का आएगा। अब हम अपने स्कोर भी देख सकते हैं।
ठीक है, तो हम इसको व्यू स्कोर पे क्लिक करते हैं तो हम स्कोर देखेंगे। हमारे पास स्कोर आया टेन में से नाइन, मतलब हमने टेन में से नाइन मार्क्स लिए। इसका मतलब हमारा कोई एक क्वेश्चन गलत है। तो हम एक बार चेक कर लेते हैं, हमें ये भी बता देगा कि कौन सा क्वेश्चन हमारा गलत है। फर्स्ट हमारा ठीक है, सेकंड ठीक है, थर्ड गलत है, ये हमने किया भी गलत था। हमारे पास इसमें पूछा था थ्री डी ऑर्बिटल में एजीमुथल क्वांटम नंबर क्या है, तो एजीमुथल क्वांटम नंबर को ये सब सेल जो है ये बताते एस पी डी एफ। तो एस के लिए जीरो होता है, पी के लिए वन होता है और डी के लिए टू होता है। ठीक है, तो इसका आंसर टू होना चाहिए और हमने कर दिया था थ्री पे मार्क, तो ये इसका करेक्ट आंसर भी दे दिया। तो इस तरीके से आपको सही आंसर का भी पता चलेगा, आपकी प्रैक्टिस भी होगी, राइट। बाकी हमारे सभी क्वेश्चंस करेक्ट हैं, ये देखो, राइट। तो इस तरीके से हम एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब इस वीडियो लेक्चर के लिंक में इस एमसीक्यू का लिंक, इस गूगल डॉक फॉर्म का लिंक और, और, और भी फर्स्ट और सेकंड चैप्टर के गूगल डॉक फॉर्म के लिंक मिलेंगे, जिसमें आप और भी अधिक एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट। धन्यवाद।